चोरी डकैती से लेकर अन्य अपराधों के लिए दोश्यों को सजा देने के लिए जेल में रखा जाता है। इस जेल में रहने वाले कैदी ये बात भूल जाते हैं कि वो जेल में हैं। आमान निजीवन जीने और एक अच्छा इंसान बनने के लिए पूरी कोशिस की जाती है। 700 कैदी रहते हैं इस जेल में रहने वाले कैदीों को 40 सब्ताह तक उत्पादक कोशल्दा की ट्रेनिंग दी जाती है। वही निजीलेंड इस जेल में सुरक्षा मानक तो बहुत कड़े हैं लेकिन कैदीों की सुख सुविदाओं का भी पूरा खयाल रखा जाता है। इस जेल में रहने वाले कैदीों को फार्मिंग, कुकिंग, लाइट, इंजीनरिंग जैसे कावों में दक्षता की ट्रेनिंग दी जाती है। स्पेन की अरंजुएल जेल अपने आप में अनौकी जेल है क्योंकि यहां कैदियों को अपने परिवार के साथ रहने की छूट है। सैलों के अंदर छोटे बच्चों के लिए दिवारों पर काइटून बनाए गए हैं, साथ ही उनके लिए यहां स्कूल और प्लेग्राउंड की भी विवस्ता है। दरसल इसके पीछे वज़ए यह है कि बच्चे अपने माता पिता के साथ रह सकें और माता पिता भी उन्हें संभालना सीख सकें। यहां 32 ऐसे सेल हैं जहां कैदि अपने परिवार के साथ रहते हैं। औस्ट्रिया की जेल किसी फाइव स्टार होटेल से कम नहीं है। पूरी तरह से काच से ढकी इस जेल का नाब जस्टिस सेंटर लियोबेन है। यहां जिम से लेकर स्पोर्ट सेंटर और कैदियों के लिए निजी आलिशान कमरे बनाए गए हैं। जिसमें टीवी से लेकर फ्रिज तक सभी जरूरी चीजे उपलब दें। साल 2004 में बनी इस जेल में कैदि किसी राजा से कम की जिन्दगी नहीं जीते हैं। पूरी स्विज़लेंग की चैप जॉल इन प्रिजन। स्विज़लेंग की ये जेल कभी कैदियों की भारी संख्या के लिए बहुत बदनाम थी। आज के समय में इस जेल में कैदियों के लिए कमरे किसी अच्छे हॉस्टल से कम नहीं है। इस जेल में कैदियों को लगजीरियस सुविधाय मिलती है।